यहाँ पर आप देख पाओगे ट्विटर पेज Australia के प्राइम मिनिस्टर एंथनी अल्बनीसी का आज से 15-20 साल पहले। कभी सोचा नहीं था कि Bharat खुद एक एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएगा, हमने खुद एक एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया और आज के समय वर्ल्ड लीडर्स यहाँ पर आ रहे हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे this is a proud moment for India. ये इंडियन टेक्नोलॉजी है, this has been made by India और एक डेवलप्ड वेस्टर्न कंट्री का लीडर यहाँ पे आता है जिसके देश के पास खुद कोई एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है, Australia के पास कोई एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है। और यहाँ पे आप देख पाओगे इंडियन नेवी के पर्सनल से ये बातचीत कर रहे हैं। इन्होंने यहाँ पर इंडियन नेवी के जो एयरक्राफ्ट्स हैं वो भी देखे। इस एयरक्राफ्ट कैरियर पर Australia के पीएम ने करी है एक बड़ी अनाउंसमेंट। इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि अब मैं ये बात क्लियर कर दूं कि इतिहास में पहली बार मालाबार नेवल एक्सरसाइज, जहां पे आपको चार देशों की नेवी दिखती है, Australian navy, Indian navy, US navy और जापानीज नेवी। हालांकि ये लोग जापानीज नेवी कहते नहीं है, ये लोग Japanese maritime self defence force कहते हैं, मगर कम शब्दों में आप कह लीजिए जो जापानीज नेवी है ये चारों पार्टिसिपेट करेंगे। पहली बार Australia ये बड़ा युद्धाभ्यास खुद होस्ट करने वाला है इसी साल। हालांकि यहाँ पर एक बात देखकर थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट हुई, जब Australia के पीएम ने ये सब पोस्ट करी तब कई ऑस्ट्रेलियंस थे, इन्होंने यहाँ पर ये कमेंट करी कि क्या ये वही इंडिया है जो आज भी रशिया की आलोचना नहीं करता। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे एक tweet है, ये आदमी कह रहा है कि ये न्यूट्रल पार्टनर जो यूक्रेन की सहायता नहीं कर रहा, ये देश क्या Australia के लिए top tier security partner हो सकता है। उसके अलावा आप देखोगे कुछ और लोगों ने भी ये लिखा है, the same India that still trades with Russia and refuses to condemn their action. तो देखो um, कई ऑस्ट्रेलियन हैं जो अभी तक अपनी सरकार के डिसीजन को प्रॉपरली एक्सेप्ट कर नहीं पाए हैं। अब डेफिनेटली इंडिया के अगेंस्ट जो रेसिज्म है Australia में वो बिल्कुल गायब नहीं होने वाला, मगर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अगर मैं बात करूं तो रिलेशंस बहुत मजबूत हो रहे हैं हर साल। और अगर आप सोच रहे हैं अच्छा ठीक है एक युद्ध अभ्यास हो जाएगा, Australia का आप अगर कोस्ट देखो, यहाँ पे नॉर्दर्न Australia के पास अगर चारों देश मिलकर एक युद्ध अभ्यास कर लेते हैं, क्योंकि एक टाइम पर ये युद्ध अभ्यास जापान के पास, इंडिया के पास हो चुका है, अब पहली बार Australia के कोस्ट के करीब होगा। इसके अलावा भी आपको बता दूं 2023 में बहुत सारे प्रोग्राम्स ओपन हो चुके हैं Australia और इंडिया के बीच में, जहां पे Australia के जो टॉप रैंक मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं ये Bharat में आते हैं और सिमिलरली इंडियन जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं ये जाते हैं Australia में ट्रेनिंग के लिए। ये किया जा रहा है under general Bipin Rawat memorial exchange programme. यहाँ पे आप देख पाओगे 15 member of Australian military contingent, ये इनके टॉप रैंकिंग ऑफिशियल्स हैं, ये इंडिया में आएंगे, इंडिया के जाएंगे Australia में। और जो ये नंबर है ना ये धीरे धीरे इन द फ्यूचर बढ़ता रहेगा। उम्मीद है कि कुछ सालों के बाद ये नंबर आराम से 50 या फिर 100 के आसपास पहुंच जाए।
इससे होगा क्या कि दोनों तरफ ना एक अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी कि ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री कैसे ऑपरेट करती है, इंडियन मिलिट्री कैसे ऑपरेट करती है, ताकि कल को, अब ऑब्वियसली भगवान करे इसकी नीड ना आए, मगर कल को सिचुएशन अगर मान लीजिए खराब होती है, दोनों कंट्रीज को मिलके काम करना पड़ता है मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उस वक्त एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो। अब यहाँ पे आप एक वैसे बहुत ही बेसिक सवाल पूछ सकते हैं कि ठीक है, हम युद्ध अभ्यास कर रहे हैं, मिलिट्री एक्सचेंज प्रोग्राम हो रहा है, अब इन द फ्यूचर और भी डेवलपमेंट्स होंगी, मगर इस सब के बियॉन्ड अगर हम देखें, क्या जेन्युइनली इंडिया Australia की कुछ कॉन्फ्लिक्ट हो सकती है China के अगेंस्ट? क्या ये पॉसिबिलिटी है? ये जो Australia के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं केविन रड, इन्होंने लगातार पिछले कई सालों से ये कहा है कि बिल्कुल एक एक्सीडेंटल वॉर हो सकती है China के अगेंस्ट। यहाँ पे आप देख पाओगे former prime minister Kevin Rudd warns of risk of accidental war with China. अब आप कहोगे एक्सीडेंटल वॉर कैसे हो जाती है? एक्सीडेंटल वॉर का तर्क ये है कि इनके हिसाब से China और इवन यूएस, इंडिया, कोई भी देश चाहता नहीं है वॉर हो जाए, मगर टेंशन्स रीजन में इतनी ज़रा बढ़ गई है, China की इंक्रीज मिलिटराइजेशन, ताइवान पे अटैक का खतरा, इंडिया के अगेंस्ट अग्रेशन करना, ये सारी चीज़ें टेंशन इतनी क्रिएट कर रहा है कि कल को अगर मान लीजिए एक स्पार्क हो गई, कहीं पर गलती से China को मिसाइल लग गया या China का मिसाइल मिसफायर हो गया, उस केस में बिल्कुल एक एक्सीडेंटल वॉर हो सकती है China के अगेंस्ट। ये इनकी प्रोडिक्शन है और ये बात सिर्फ Australia के फॉर्मर पीएम ने नहीं करी, China के आज के समय जो विदेश मंत्री हैं क्विन गैंग, इन्होंने भी ये कहा है कि यूएस जो इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी बना रहा है ये China की एनसर्कलमेंट के लिए है। और साथ ही साथ इन्होंने ये भी कहा कि Indo Pacific strategy basically Asian NATO का पार्ट है और अगर ये स्ट्रैटेजी आगे बढ़ती गई तो बिल्कुल रीजन में एक बार को कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगी। काफ़ी आर्टिकल पब्लिश हुए हैं कि इंडिया Australia को ना वेस्ट की जो हाइप है, अब अजीब बात यह है Australia को भी काफ़ी बार एक वेस्टर्न कंट्री ही कहा जाता है, मगर ये वेस्ट से मतलब ये है कि यूरोप और नॉर्थ अमेरिका यूएसए की बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि इंडिया Australia को ना वेस्ट की जो हाइप है China थ्रेट को लेकर, इससे खुद को अफेक्ट नहीं करना चाहिए, कुछ नहीं होगा। China का सरकारी मीडिया खुद ये बात एक्सेप्ट करता है कि अब बिल्कुल लग रहा है कि इंडिया Australia रिलेशंस इस वक्त बिल्कुल स्वीट स्पॉट पे है। और China के सरकारी मीडिया का कहना यह है कि इंडिया Australia अगर इकट्ठा आ रहे हैं तो इनका प्राइमरली फोकस होना चाहिए ट्रेड पर, डिफेंस के मामले में इतनी इन्वॉल्वमेंट अगर ये ना करे तो बेहतर होगा। इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी धीरे धीरे एक प्रॉपर शेप ले रही है। Australia बहुत ही जल्द यूएसए की Virginia class nuclear submarines acquire कर लेगा। Australian navy in the future बिल्कुल स्ट्रांग होने वाली है और कहीं ना कहीं ये इंडिया को भी हेल्प करेगी। बट एक लार्जर क्वेश्चन अभी भी बना हुआ है, क्या Australia एज ए नेशन कुछ कंट्रीब्यूशन कर सकता है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में Bharat के साथ? क्योंकि खुद Australia ना एयरक्राफ्ट कुछ बनाता, ना सबमरीन्स बनाते ये लोग, ना ये लोग एयरक्राफ्ट कैरियर बनाते। तो कल को अगर मान लीजिए इनके साथ हम डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉपरेशन में कुछ करते हैं, इनके साथ हम मैन्युफैक्चर क्या करेंगे? देखिए, कहीं ना कहीं दोनों देशों को बैठकर एक लॉन्ग टर्म विजन के साथ ये सोचना चाहिए कि ऑस्ट्रेलियन ब्रेन, इंडियन ब्रेन को मिक्स करके क्या हम नई डिफेंस टेक्नोलॉजीज इनोवेट कर सकते हैं जिससे इंडो पैसिफिक में पीस कायम हो।